तेहमान हानी मामले में राहूल गांधी को राहत मिल गई है सुल्तानपूर MPML कौट से बड़ी राहत मिली है राहूल गांधी को कौट ने राहूल गांधी को जमानत दे दी है बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं कौर्ट की तरफ से राहूल गांधी को जमानत मिल गई, अवसे थोड़ी दिर पहले कौर्ट पहुंचे थे, 2018 में राहूल गांधी ने ये बयान दिया था, जो की विवादित बयान था, और उसी को लेकर याचिका लगाई गई थी राहूल गांधी के खिलाफ, बयान दर्ज, जो बयान दो दिया गया राहूल गांधी ने उसके खिलाफ दर्ज किया गया केस, करनाचक विधान सबाचुनाफ के दौरान, ग्री मंतरी अमिश शा को लेकर अभद्र टिपणी राहूल गांधी ने की थी? इस तरह से उन्होंने अभद्र वासा का प्रयोग किया था, उसी पर इनकी जो वीडियो क्लिप दाखिल हुई थी और जो गवाहों का बयान हुआ था, उसको कंसीडर करते हुए, अन्रेबल कोट ने इनकी तल्वी किया था. तो राहूल गांधी के लिए अच्छी खबर है और बड़ी राहत राहूल गांधी को मिल रही है, अपनी यात्रा लेकर इस समय भारत जोड़ोनियात यात्रा को लेकर उत्तर प्रदेश में मौजूद हैं, और अब देखिए आज की इनकी हाजरी बेहत जरूरी थी, कई जारित के आकिरकार कॉर्ट में क्या कुछ फैसला निकल कर आता है, और अब बड़ी राहत राहूल गांधी को दे दी गई है, विवादित बयान पर राहूल गांधी को ये बड़ी राहत दी गई है, मानहानी के मामले में सुल्तानपूर MP MLA कॉर्ट की तरफ से, थोड़ी राहूल गांधी को मिल गई है, 2018 में आपने सुना था किस तरह से चुनाव के दौरान, चुनाव प्रचार के दौरान राहूल गांधी ने ग्रीमंत्री अमिशा को लेकर अपत्ती जनक शब्दों का इस्तमाल किया था, विवादित बोल बोले थे, उसी की एवज में ये शर पपू पांडे और जानकारी के साथ उड़ गये हैं फोन लाइन पर, पपू, कौट में क्या हुआ आज, राहूल गांधी को बड़ी राहत मिली है आज? ये बिल्कुल आपको बटा दें जिस तरीके से आज MPML कोट ने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी को सुल्तानपूर MPML कोट में तलब किया था, राहूल गांधी अमेठी से भारत जोड़ो नया यात्रा को बीच में छोड़कर सुल्तानपूर MPML कोट पहुँचे, जहां व दोत हूँ, मैंने कुछ नहीं कहा है, मेरी कोई गलती नहीं है, पूरे मामले पर अदालत की तरफ से राहूल गांधी को फिलाल जमानत उनकी मनजूर कर ली गई है, और इस मामले को लेकर के जो राहूल गांधी है, उन्होंने कोर्ट से मेयाले से साफ साफ कहा कि मैं मेरी कोई गलती नहीं है सिर्फ यह हुआ उसके बाद बड़ी संक्षा में कांग्रेस के नेता कारकरता सुल्तानपूर एंपीमले कोट परिशर में पहुंचे हुए थे और खास बात यह रहे कि जिस दौरान राहुल गांधी वहां पहुंचे वहां बड़ी संक्षा में जो ल के नारे लगने लगे लेकिन फिलाल आज वह एंपीमले कोट ने जिस तरीके से उनको तलब किया था वो कोट पहुंचे और अपना पर्च रखे इस दौरान राहुल गांधी ने बार बार नाय अधिस से कहा कि मैं बेकसूर हूं मेरा कोई दोस नहीं है राहुल गांधी के अधिवर्चा ने पूरे मामले पर बहस की और जिसके बाद नियाले में राहुल गांधी की जमानत को मंजूर कर लिया है राहुल गांधी जहां जहां पर भारत जोडो न्यायातरा लेकर जा रहे हैं वहां सब जगा पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के लिए जैकारे लगते हैं और जैशीरी राम के भी नारे लगते हैं एक बार फिर से सुल्तानपूर से भी अब ऐसी ही गूंच सुनाई दि और अब इसी बात को सुनते हुए कौर्ट ने अपनी तरफ से ये जमानत भी राहूल गांधी को दे दी है लेकिन आगे भी आगे सुनवाई जो होनी है उस पर राहूल गांधी को कौर्ट में पेश होना होगा 2018 का वो बयान जो राहूल गांधी ने चुनावी जनसभा में दिया वो उनकी गलेग की फांस बन गया बार बार उनको पहुँचना पढ़ रहा है सुल्टानपुर MPML कोर्ट हाजरी के लिए और कोर्ट की सुनवाई के दौरान इसी के लिहाज से आज का ये दिन भी बेहद महत पून हो जाता है राजनेतिक लिहाज से आज का दिन इसलिए महत पून हो जाता है कि एक तरफ कोट में राहूल गांधी की पेशी और दूसरी तरफ राहूल गांधी की भारत जोडो न्याय यात्रा जारी है तो आज की बड़ी खबर राहूल गांधी को मिली है बड़ी राहत मानहानी मामले में राहूल गांधी को जमानत दी गई है